असलाम वालेकुम मैं हुई रह्म और आप देख रहे हैं माई हॉम बिद किचन तो आज ये मना रहे हूं पराथे चले इसे बनाने स्टार्ट करते हैं तूटी स्पून चुगर एक ग्लास मिल्क हाफ टी स्पून सॉल्ट फॉर्टी स्पून घी और दो कप मैदा चुगर डालेंगे सॉल्ट डालेंगे गी डालेंगे इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब थोड़ा थोड़ा करके दूद डालेंगे दूद को भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे दूद से ही हमने आटे को गूनना है पानी चामिल नहीं करना जिस तरह हम आटे को गुंदते हैं से मुष्य तरह गुंदना है जिस तरह एक से मुख्या मारेंगे दिखें आटा हमारा गुंद गया है अब हमसे धक्या रख देंगे तीस मेंट के लिए तीस मेंट हो गया हम धक्कन को अठाएंगे चलें हम एक पेड़ा लेंगे हम सारे आटे के पेड़े बना के रख देंगे श्रा पेड़ा बनाएंगे सारे पेड़े हमने इसकी तरह बना के रख दी है अब हम इसकी किनारे पतले करेंगे इसे बेलेंगे ट्रस्ट करेंगे फिर से बेलेंगे योजियन है कि रालेंगे खेड़े क्से कट करेंगे लंबा लंबा बेलती लिए आप अरगे में खेड़ेंगे किकरते ऑस्टार इचा टयारे और पतले करेंगे फिरसे बैलेंगे इसे जिस थरा हम रोटी को बैलते हैं कि डालेंगे और यसे चुरी की मदद से कट कर लेंगे लंबा लंबा पिरसे एक दूश्य के अप्पर आए और इसे फ़ॉल्ड कर लेंगे पॉल्ल कर लिया है देखें हमारा पेड़ा कितना चतती तैयार है उसे लेंगे अटेमिक लगाएंगे खुश्की लगाएंगे थोड़ी सी अब इससे हम बेलेंगे इस रेसिपी को ज़रू ट्राय करेंगे बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही बहुत ही मज़िदार बनते हैं अब जानल सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन पर क्लिक करें इससे आने मेरी हर वीडियो आप सबसे पहले पोचेगी यह बिल्कुल फ्री है अच्छी से बेलेंगे से फिर से बेलेंगे अब तभी पर घी लाएंगे थोड़ा साथ अब तब देंगे पराठे को तभी पर पर अब पर अब पर पर प्रेम हमें मेडियो में रखना हम इसे पलतेंगे फिर से बल्टेंगे यह लाएंगे अब शुची से बीजिए लगाया है था हमने इसे घुमाएंगे अच्छे से था करा अच्छी ज़िए था अच्छी ज़िए आप इसे पराठा हमारा बन गया है अब हम इसे उदारेंगे अच्छी ज़िए पराठा होना कितना चाहता है आ रहे तरह फिर से बनाएंगे एक और इसे भी बेल लेंगे लेस्ट करेंगे पिर से बेलेंगे अब तब यह पिदा लेंगे पल्टेंगे पिर से पल्टेंगे घी लगाएंगे अच्छी से गुमाएंगे पिर से पल्टेंगे इसे पराठा हमारा बन गया है इसे ताड़ लेंगे लेकर पराठा हमारे रोड़ी हैं